इस सेशन में हम पढ़ेंगे accrued interest. फॉर्मूले में जाएंगे तो आपको फाइनेंशियल फॉर्मूले के अंदर accrued interest और accrued interest at maturity. देखिए accrued interest होता क्या है, ये एक बॉन्डिंग होती है, सिक्योरिटी बॉन्डिंग बोल सकते हैं इसको, जो एक सिक्योरिटी के लिए एक इंटरेस्ट दिया जाता है। एक सेलर ने एक बॉन्ड बेचा है, बायर ने उसको खरीदा, तो उसमें क्या होता है कि उससे एक सेलर क्या करता है, बायर उससे क्या करता है कि एक इंटरेस्ट पे करता है सेलर को, ठीक है। अब इंटरेस्ट कैसे पे करता है, या तो वो एक दो तरीके से करता है कि या तो करेगा कि मैच्योरिटी टाइम एक साथ उसको इंटरेस्ट पे करेगा, या उसको हाफ ईयरली, ईयरली या क्वार्टरली की बेसिस पे वो क्या करेगा, उस इंटरेस्ट को पे करेगा। सिंपल सा फंडा ये है कि एक बॉन्ड होता है और उस पर एक इंटरेस्ट पे किया जाता है। इंटरेस्ट बोल सकते हैं कि इंटरेस्ट एक तो पीरियोडिक बेसिस पे होता है और एक एट मैच्योरिटी, ठीक है। तो मैं पहले, हम पहले कैलकुलेट करेंगे कि accrued interest जो होता है, एक पीरियोडिक पीरियड इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट किया जाता है कि उसको एक तीन महीने, छः महीने, बारह महीने के बाद इंटरेस्ट जो किया दिया जाता है वो कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो इसमें देखिए मेन मेन जो एट, जो एट्रीब्यूट्स हम यूज़ करते हैं कि एक इशू डेट होती है कि, कि बॉन्ड कब इशू हुआ था और उसका फर्स्ट इंटरेस्ट डेट कब थी। फिर होता है सेटलमेंट डेट। सेटलमेंट डेट यानी जो फाइनल जो उसका जो सेटलमेंट होता है उसको बोलते हैं हम। पिछली क्लास में इसको एक्सप्लेन किया अच्छे से कि सेटलमेंट डेट होती क्या है, आप उस, उस सेशन को पढ़ सकते हैं। फिर एनुअल इंटरेस्ट कितना दे रहे हैं और बॉन्ड की वैल्यू क्या है, ठीक है, बॉन्ड वैल्यू क्या है। फ्रीक्वेंसी यानी वन लिखते हैं तो ईयरली काउंट करेगा, अगर टू लिखते हैं तो हाफ ईयरली कंसिडर करेगा और फोर लिखते हैं तो क्वार्टरली कंसिडर करेगा, ठीक है। और कॉल मेथड ये है कि ट्रू फॉल्स बाय डिफॉल्ट इसको ट्रू यूज करेंगे हम, ठीक है। तो अब देखिए इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं। पहले तो मैं फॉर्मूले से कैलकुलेट करेंगे हम। मैं इस फॉर्मूले को रिमूव करता हूँ जो ऑलरेडी इस पर मैंने यूज़ किया हुआ है। अब इक्वल के साथ A double C equal interest. अब देखिए इशू, इशू मतलब किस डेट को बॉन्ड इशू हुआ, इस डेट को हुआ, कॉमा। इशू के बाद first interest date, first interest date ये वाली। उसके बाद आता है सेटलमेंट, कॉमा के साथ सेटलमेंट डेट, सेटलमेंट ये डेट, कॉमा, कॉमा में rate of interest, rate of interest क्या लग रहा है वो वो लिखना है।
उसके बाद पर यानी बॉन्ड की वैल्यू, पर का मतलब होता है बॉन्ड की वैल्यू क्या है, फिर कॉमा फ्रीक्वेंसी। अब फ्रीक्वेंसी देखिए एनुअल या सेमी एनुअल या क्वार्टरली। अगर आप वन लिखेंगे तो एनुअल का काउंट करेगा ये, सेमी एनुअल टू लिखेंगे तो सेमी एनुअल और फोर लिखेंगे तो क्वार्टरली। तो मैं इसको चूज करता हूँ ये वाला कॉमा के साथ, ओके, फिर कॉमा। उसके बाद देखिए कि ये बोल रहा है कि बेसिस, बेसिस आपको क्या एक्चुअल 365, यानी कि यहाँ पे इंडिया में जैसे अपने इंडिया में क्या होता है तीन सौ पैंसठ दिन का एक बारह मतलब बारह महीने की जो काउंटिंग होती है तीन सौ पैंसठ दिन पे होती है, तो हम यहाँ थ्री यूज़ करेंगे और एंटर। तो कितना आ गया, ये इशू डेट से लगा करके जो सेटलमेंट डेट तक का जो इंटरेस्ट कितना हुआ तीन रुपये पैंतालीस पैसे, कितने हज़ार रुपये पे जो बॉन्ड का इंटरेस्ट कितना मिला तीन रुपये पैंतालीस पैसे। अब देखिए ये तीन रुपये पैंतालीस पैसे कैसा है, इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं हम, रफली अब इसे काउंट करके देखते हैं कि कैसे काउंट ये, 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 ये फिगर कैसे आ रहा है। देखिए time of interest, first of all हम क्या करें, टाइम ऑफ इंटरेस्ट निकाल। टाइम ऑफ इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे कि वन ईयर का कितना दे रहा है दो परसेंट इंटरेस्ट, ठीक है, और इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है वन, तो जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसको मैं आ, को डिवाइड करेंगे किससे, वन से। फ्रीक्वेंसी कितनी वन है तो वन से उसको डिवाइड करेंगे, तो इसको एंटर करेंगे तो क्या आएगा जीरो पॉइंट जीरो टू, ठीक है। तो टाइम ऑफ इंटरेस्ट कितना है जीरो पॉइंट जीरो टू। क्योंकि देखिए हम क्यों कर रहे हैं ये, क्योंकि इसमें जो भी इंटरेस्ट काउंट होता है डे बाय डे होता है, डेज डेज के अकॉर्डिंग होता है कि 63 डेज, 65 डेज या सिक्स मंथ, ट्वेल्व मंथ से इसका कोई मतलब नहीं होता है। अगर ट्वेल्थ मंथ भी काउंट करेगा तो उसमें वो डेज ही काउंट करेगा उसको। अब देखिए इसमें कैसे हो रहा है नंबर ऑफ डेज, नेक्स्ट करते हैं नंबर ऑफ डेज, तीनों निकालते हैं। नंबर ऑफ डेज कितने हुए, नंबर ऑफ डेज कैसे निकालेंगे, क्लियर कंटेंट करता हूँ। देखिए नंबर ऑफ डेज कैसे निकालना है, इक्वल के साथ देखिए कि थर्टी वन तो क्या है जनवरी के, क्योंकि जनवरी से मार्च तक काउंट कर रहा है। उसके बाद प्लस करेंगे ट्वेंटी एट डेज किसके हो गए, फरवरी के, ठीक है। उसके बाद देखिए कि इसको सेटलमेंट कब हो रहा है, पाँच को हो रहा है, तो पाँच का उसको इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, उसको चार तक का इंटरेस्ट मिलेगा, उसको इंटरेस्ट मिलेगा चार तारीख, चार दिन का इंटरेस्ट मिलेगा मार्च का, क्योंकि पाँच को तो सेटलमेंट हो रहा है, तो फोर तो कितने, सॉरी।
सॉरी गलत लिख दिया, थर्टी वन जनवरी के थर्टी वन और ट्वेंटी एट प्लस फोर कितने हुए? नहीं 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 नहीं, ये इसको काउंट नहीं कर रहा, क्या बात है, इसको दो डेट कंसीडर कर रहा है, डेट नहीं करना, मैं जनरल करना है इसको, ठीक है। तो देखिए सिक्सटी थ्री, ये गलत फॉर्मेट चूज हो गया इसलिए आ रहा था ये सिक्सटी थ्री, ठीक है। नंबर ऑफ डेज कितना हो रहा है? सिक्सटी थ्री। अभी समझ में आ गया कैसे हो रहा है, थर्टी वन किसके? जनवरी के, ट्वेंटी एट फरवरी के और फोर किसके काउंट करेगा ये? मार्च के। तो इस तरह से कितना है नंबर ऑफ डेज कितना है? सिक्सटी थ्री। उसके बाद तीसरा, ये तीनों को देखिए, तीनों फॉर्मूले, तीनों को मैं अलग अलग निकाल के फिर अपन एक्यूरेट एक्यूरेट इंटरेस्ट निकालेंगे। एक्यूरेट इंटरेस्ट कैसे निकलेगा? प्रॉपर इंटरेस्ट रेट देखिए, प्रॉपर इंटरेस्ट रेट यानी कि देखिए कि अभी मैंने बताया कि ये डेज से काउंट करेगा इंटरेस्ट को, पर डे इंटरेस्ट काउंट होता है इसमें, ठीक है। तो अभी यहाँ कितने दिन बन रहे हैं? सिक्सटी थ्री डेज, और ये जो दो परसेंट है वो कितने दिन का है? वन ईयर का है। तो यहाँ हम क्या करेंगे, सिक्सटी थ्री में थ्री सिक्सटी फाइव को क्या करेंगे, का भाग देंगे, यानी six sixty three divided by three sixty five, okay. तो ये जो प्रॉपर इंटरेस्ट का इंटरेस्ट मिल जाएगा, कितना आ रहा है? जीरो पॉइंट वन सेवन थ्री, ठीक है। तो टाइम ऑफ इंटरेस्ट निकल गया, नंबर ऑफ डेज निकल गए और प्रॉपर इंटरेस्ट निकल गई। अब हम इसका एक्यूरेट इंटरेस्ट निकालेंगे। मैं इसको रिमूव कर लेता हूं ताकि अच्छे समझ में आ जाए। देखिए इक्वल के साथ करें बॉन्ड वैल्यू, बॉन्ड वैल्यू क्या है यहाँ पे? हजार रुपए को मल्टीप्लाई करेंगे time of interest, time of interest कितना है ये। उसके बाद है प्रॉपर इंटरेस्ट रेट जो हमने अभी निकाली है ये, और इसको एंटर करेंगे। देखिए तीन रुपये पैंतालीस पैसे और तीन रुपये पैंतालीस पैसे। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, एक्यूरेट इंटरेस्ट इसका निकाल सकते हो। अभी देखिए आप वैल्यू बढ़ा के भी देख सकते हैं, जैसे मैं दो हज़ार करूंगा, देखिए ऑटोमेटिकली इसका देख जो इंटरेस्ट है वो बढ़ गया। बॉन्ड वैल्यू जैसे बढ़ेगी उसका इंटरेस्ट बढ़ जाएगा। यहाँ पे मैं देखिए परसेंट ये रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाता हूँ, देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट मैं यहाँ फोर कर लेता हूँ, तो अब यहाँ पे चेंज हो गया। यहाँ पे चेंज क्यों नहीं हुआ? इसलिए नहीं हुआ कि यहाँ पे हमने अभी दो परसेंट को काउंट कर रखा है। तो मैं जैसे यहाँ बढ़ाऊंगा परसेंटेज फोर करूंगा तो देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये वैल्यू आ गई।
ठीक है, तो इस तरह से आप क्या करते हैं, accrued interest जो है आप एक पीरियोडिक बेसिस पे निकाल सकते हो कि आप तीन, तीन माह से, छः महीने से, बारह महीने से। ठीक है, ये तो था कि टाइम टू टाइम उसको इंटरेस्ट मिले बॉन्ड का। दूसरे फॉर्मूले से हम क्या निकाल सकते हैं कि उसको एक साथ एट मैच्योरिटी उसको क्या है, उसका इंटरेस्ट मिल जाए, यानी return the accrued interest for security that pay interest at maturity के टाइम। अब देखिए ये कैसे कैलकुलेट होता है, इसको भी मैं क्लियर कर लेता हूं और यहाँ इक्वल फॉर्मूला यूज करेंगे। अब देखिए इश्यू, अब इश्यू डेट बॉन्ड कब इश्यू हुआ था, कॉमा सेटलमेंट, फिर सेटलमेंट, सेटलमेंट कब हुआ इस डेट को, उसके बाद रेट किस रेट से हुआ था ये, पर यानी बॉन्ड की वैल्यू ये, और बेसिस क्या आ जाएगा थ्री, तो कितना आया पचास रुपए, यानी एक साल के बाद उस, अ, तीन सौ पैंसठ दिन के बाद उसकी जो accrued interest कितना रहेगा बॉन्ड का जो मैच्योरिटी टाइम पचास रुपए। अब देखिए ये कैसे निकालते हैं कि देखिए time of interest, time of interest का पाँच परसेंट रहेगा। अब ये क्यों रहेगा, क्योंकि यहाँ पे कोई फ्रीक्वेंसी काम नहीं कर रही है, क्योंकि यहाँ तो एक साथ मिल रहा है उसका मैच्योरिटी पे, तो यहाँ टाइम ऑफ इंटरेस्ट जितना है उतना ही रहेगा। ठीक है, अब नंबर ऑफ डेज या नंबर ऑफ डेज कितने हैं थ्री सिक्सटी फाइव, मैंने अभी बोला जैसे कि ये डेज पे इंटरेस्ट का काउंटिंग होती है, तो ये कितने हैं थ्री सिक्सटी फाइव। फिर प्रॉपर इंटरेस्ट रेट कैसे निकलेगी, देखिए जैसा अभी हमने निकाला था कि सिक्सटी थ्री को किससे डिवाइड किया था, आ, सिक्सटी थ्री को तीन सौ पैंसठ से डिवाइड किया था। अब यहाँ पे भी वही करना, जितने डेज है उनको तीन सौ पैंसठ से डिवाइड करना। अब यहाँ तीन सौ पैंसठ को तीन सौ पैंसठ डिवाइड करें कितना आएगा वन। ओके, अब देखिए ये कैसे निकला, क्लियर कंटेंट इक्वल के साथ। पहले बॉन्ड वैल्यू, बॉन्ड वैल्यू कितनी है ये, फिर multiply time of interest, time of interest ये, फिर मल्टीप्लाई करेंगे और प्रॉपर इंटरेस्ट रेट ये और रेट। अब देखिए पचास रुपए आगे। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, जो इसका इंटरेस्ट है, सपोज मैं इसका इंटरेस्ट बढ़ाता हूं, यहाँ पे टेन परसेंट करता हूं, तो देखिए सौ रुपये हो गए। यहाँ पे भी चेंज होना चाहिए, ये देखिए ऑटोमेटिक हंड्रेड रुपीज हो गए। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, accrued interest जो निकाल सकते हैं एक बॉन्ड का, अ, जो एक पे होता है periodic interest पे और एक होता है मैच्योरिटी पे। तो इस तरीके से आप इस कैलकुलेट को, अ, कैलकुलेट इस फॉर्मूले को यूज करके आप इस कैलकुलेशन परफॉर्म कर सकते हैं। I hope ये सेशन आपको समझ में आया है। Thank you for watching.